व्यास, अर्चिकिया, विपाशा या हाइफेसिस हिमाचल से निकलकर पंजाब पाकिस्तान की प्यास बुझाकर अरेबियन सागर में जा मिलती है। आज हम इसी नदी के बारे में डिटेल में जानेंगे। इतिहास में व्यास नदी का नाम अलेक्जेंडर द ग्रेट के साथ जोड़ा जाता है, क्योंकि ये अलेक्जेंडर द ग्रेट के रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट मानी जाती थी। इससे आगे अलेक्जेंडर द ग्रेट के सैनिकों ने जाने से मना कर दिया था और वो इससे आगे आक्रमण नहीं कर पाए थे। प्रदेश की जीवनदायिनी नदियों में से वैसे तो व्यास को एक माना जाता है, लेकिन 2014 के एक दर्दनाक हादसे के लिए इसने खूब सारी सुर्खियां बटोरी थी। आज की हमारी इस वीडियो में हम लोग व्यास नदी के बारे में जानेंगे कि कहाँ से इसका उद्गम हुआ था, Course कैसा है, कहाँ कहाँ से होकर के ये नदी बहती है और इसकी Tributaries यानी कि सहायक नदियाँ कौन-कौन सी है। व्यास का उद्गम स्थल रोहतांग दर्रे के पास है। रोहतांग दर्रा के उस पार देखिए आप लोग लाहौल स्पीति है और इस पार है कुल्लू, यानी कि ये दर्रा इन दोनों जिलों को जोड़ता है। रोहतांग दर्रा जो है उसे भृगुतुंग भी कहा जाता है। कहा जाता है कि पहले ये जो दोनों क्षेत्र हैं जुड़े हुए नहीं थे। लोगों ने भगवान शिव जी से प्रार्थना की कि वो यहाँ पर रास्ता बनाए। भगवान शिव जी ने अपने त्रिशूल से भृगुतुंग को काटा और आज का जो रोहतांग पास है उसे बनाया। अब देखते हैं कि ये जो ब्यास नदी है इसका नाम व्यास पड़ा कैसे। यहाँ पर आप देख सकते हो कि महर्षि व्यास का मंदिर भी है, महर्षि वेद व्यास का। ऐसा कहा जाता है कि जो महर्षि वेद व्यास है यहाँ पर उन्होंने बहुत टाइम तक मेडिटेशन की थी और इस नदी को यहाँ पर प्रकट किया था व्यास कुंड से। वेदों में इसे अर्जिकिया नाम से जाना जाता है और संस्कृत में इसका नाम है विपाशा। अब आप लोग इसका Origin यहाँ पर देख लो। इसके जो स्रोत हैं वो दो माने जाते हैं। एक तो है रोहतांग दर्रे के राइट में ब्यास ऋषि, यहाँ से एक स्ट्रीम निकलती है। इसी के ही साउथ में आप लोग यहाँ देख सकते हो ब्यास कुंड है, एक स्ट्रीम यहाँ से निकलती है। ये दोनों स्ट्रीम जाकर के पलचन गांव में मिल जाती है। पलचन गांव में दोनों स्ट्रीम मिलकर के एक स्ट्रीम को बनाती है और यही हमारी व्यास नदी है। ये जो पलचन गांव है ये मनाली टाउन से 10 किलोमीटर ऊपर है। तो ये देख लिया आप लोगों ने कि कैसे कैसे हमारी जो ब्यास नदी है उसका उद्गम हुआ है। अब अगर हम इसके नाम की बात करें तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि अर्जिकिया इसे वैदिक, इसका वैदिक नाम है, विपाशा इसका संस्कृत नाम है। ये जो इसका नाम है विपाशा, इसके पीछे भी एक कहानी है। कहते हैं कि ऋषि विश्वामित्र ने ऋषि वशिष्ठ के 100 पुत्रों को मार दिया था। इसके चलते वो बहुत ज़्यादा दुखी हो गए थे और उन्होंने अर्जिकिया नदी में छलांग लगाने की सोची। उन्होंने खुद को पाश से बांध दिया था, पाश यानी कि एक तरह की कॉर्ड्स, ताकि वो नदी में डूब सके। लेकिन जैसे ही उन्होंने छलांग लगाई वो पाश मुक्त हो गए। ऐसा कहा जाता है कि नदी ने खुद को एक सैंड बेड के तौर पर चेंज कर दिया था और जो ऋषि हैं वशिष्ठ उनको पाश मुक्त कर दिया था। वो सारे कॉर्ड्स टूट गए थे और वो बच गए। इसी एरिया को वशिष्ठ गांव के नाम से जाना जाता है। इसीलिए जो वशिष्ठ ऋषि हैं उन्होंने इस नदी का नाम विपाशा रखा था। विपाशा का मतलब होता है पाश से मुक्त करने वाली। और आज का जो मनाली शहर है वहाँ पर आप इस वशिष्ठ गांव को देख सकते हो। अब देख लेते हैं हमारी नदी का Course कहाँ कहाँ से होकर के ये बहती है। व्यास नदी की जो टोटल लेंथ है वो 460 किलोमीटर है और इसमें से हिमाचल प्रदेश में वो बहती है 256 किलोमीटर। उद्गम हमने देख लिया कुल्लू जिले से है, तो कुल्लू जिले से होकर के ये मंडी में आती है, फिर मंडी से ये कांगड़ा में बहती है और कांगड़ा से ये जाती है पंजाब में। पंजाब में ये सतलुज में मिलती है, फिर ये पाकिस्तान में बहती है और उसके बाद अरेबियन सी में जाकर के मिल जाती है। अब मैप में आप लोग थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पर देखेंगे तो जैसे कि यहाँ से कुल्लू डिस्ट्रिक्ट से ये निकलती है, फिर बहते बहते ये यहाँ पर मनाली से होकर के जंगलों के रास्ते से कुल्लू में पहुँचती है। कुल्लू के बाद ये यहाँ पर मंडी और कुल्लू की बाउंड्री में बहती है। मंडी में ये बजौरा स्थान से एंटर करती है मंडी डिस्ट्रिक्ट में। मंडी डिस्ट्रिक्ट में एंटर करने के बाद ये मंडी में बहती है और बहते बहते पहुंच जाती है ये कांगड़ा और मंडी की कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कांगड़ा और हमीरपुर की बाउंड्री में ये यहाँ पर बहती है ब्यास नदी। उसके बाद ये कांगड़ा में बहते बहते कांगड़ा में कहाँ से एंटर करती है ये? कांगड़ा में ये संधोल नाम की जगह से एंटर करती है। फिर कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में बहती है और बहते बहते मिरथल के पास ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट को छोड़ती है। कहाँ पर? मिरथल के पास कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट को छोड़ती है और पंजाब में ये एंटर हो जाती है। पंजाब का एक डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट। फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट में ये जगह है यहाँ पर हरीके पतन। हरीके पतन जगह में ये हमारी जो ब्यास नदी है ये सतलुज में जा कर के मिल जाती है। फिर इसके बाद ये पाकिस्तान में जाती है और फिर उसके बाद अरेबियन सी में। अब देखिए इसकी Tributaries को यानी इसकी सहायक नदियों को डिस्ट्रिक्ट वाइज से हम शुरू करेंगे और सबसे पहले हम देखेंगे कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में beas river की कौन-कौन सी सहायक नदियां हैं। जैसे कि यहाँ पर आप कुल्लू डिस्ट्रिक्ट का मैप देख सकते हो और कुल्लू में ही इसका Origin है यानी कि उद्गम स्थल है। इसके Origin मैंने आपको दो बताए थे, एक तो ब्यास कुंड और दूसरा हो गया व्यास ऋषि। तो ब्यास कुंड के जस्ट नीचे ही यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सोलंग नाला है जो इसकी एक ट्रिब्यूटरी है और व्यास ऋषि के पास यहाँ पर है आपका रोहिणी नाला, ये एक और स्ट्रीम है।
ये लोकेशंस जो Tributaries की है ये बिल्कुल एग्जैक्ट लोकेशन तो नहीं है, बट मैप के बेस पर एक तरह का आइडिया लगाया गया है कि ये रिवर यहीं के आसपास हैं। फिर इसके बाद आप यहाँ पर वेस्ट साइड में देख सकते हो सरवरी, फोजल और सुजॉन, ये तीन और Tributaries हैं इसकी, सरवरी, फोजल और सुजॉन। फिर मनाली वाले एरिया में ही हम जब यहाँ पर पहुँचते हैं तो यहाँ पर दो Tributaries हैं। एक तो पहले आ गई आपकी पतली कूल, पतली कूल मनाली एरिया में है, ब्यास की ट्रिब्यूटरी। दूसरी आपकी यहाँ पर आ गई मनालसू, ओल्ड मनाली वाले एरिया में है, ये इसकी ट्रिब्यूटरी है। भुंतर तक आप जब पहुँचते हो तो हारला एक और ट्रिब्यूटरी है ब्यास की, जो भुंतर में जाकर के ब्यास में मिलती है। तो ये तो आपने देख ली इसकी वेस्ट की Tributaries. अब हम यहाँ पर देखते हैं ईस्ट साइड की Tributaries, जिसमें सबसे पहले आ जाती है आपकी रिवर स्पिन। रिवर स्पिन यहाँ जैसे है जो ब्यास में जाकर के मिल जाती है। फिर यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मलाना, यहाँ पर एक विलेज है जहाँ पर है मलाना नाला। मलाना विलेज कुल्लू का बहुत फेमस विलेज है क्योंकि ये ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी माना जाता है और यहाँ के जो लोग हैं वो कहते हैं कि हम अलेक्जेंडर द ग्रेट के डिसेंडेंट्स हैं, ऐसा वो मानते हैं। इनकी खुद की ही एक डेमोक्रेसी है और अपर हाउसेस, लोअर हाउस, अपनी गवर्नमेंट है। यहाँ के लोग सबसे ज़्यादा मानते हैं ऋषि जमदग्नि को, जिनको जामलू देवता के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो उनका मंदिर भी है यहाँ पर। जैसा ही ये ऑर्डर पास करते हैं वैसा सारे लोग मानते हैं। तो ये तो हो गई ऋषि जमदग्नि जी की बात। हम बात कर रहे थे Tributaries की। तो ये मलाना नाला है जो जाकर के मिल जाती है हमारी ब्यास में। एक इम्पॉर्टेंट और ट्रिब्यूटरी है ब्यास की, वो है पार्वती रिवर।
कुल्लू में एक झील है जिसका नाम है मानतलाई। यहाँ से पार्वती रिवर निकलती है और ये कुल्लू में शमशी के पास ब्यास में जाकर के मिल जाती है। पार्वती नदी इसकी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी भी है ब्यास की, लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी ऑफ ब्यास। और इसके किनारे पर दो बहुत ही इंपॉर्टेंट ह्यूमन सेटलमेंट्स बसी हैं, जिनमें आ जाती हैं आपकी मणिकरण और कसोल। दो और Tributaries रहती हैं इसकी, एक आ गई आपकी तीर्थन और दूसरी आ गई सैंज। यहाँ पर लारजी के पास ये ब्यास में बहती है, लारजी के पास, और धौलाधार को यहाँ पर ये कट भी करती हैं। दोनों ही वी शेप्ड वैलीज हैं, दोनों ही, तीर्थन भी और सैंज वैली भी। तो ये सारी की सारी Tributaries हैं ब्यास नदी की कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। एक बार रिवाइज कर लेते हैं, ईस्ट साइड से ऊपर से शुरू करते हैं। सोलंग नाला, सरवरी, फोजल, सुजौन, पतली कूल, मनालसू, हारला, ये सारी आ गई आपकी लेफ्ट साइड की। राइट साइड में आ जाती है आपकी स्पिन आ गई, सॉरी लेफ्ट नहीं, ये आ गई आपकी वेस्ट साइड की और ईस्ट साइड की आपकी आ जाती है यहाँ पे स्पिन, मलाना नाला आ गई, पार्वती, सैंच और तीर्थन। ये सारी की सारी Tributaries है। अब बढ़ते हैं दूसरे डिस्ट्रिक्ट की ओर, जो है हमारा मंडी डिस्ट्रिक्ट।
बजौरा के पास ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में एंटर करती है ब्यास नदी और फिर मंडी में इसे ढेर सारी Tributaries आकर के ज्वाइन कर लेती है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसकी Tributaries को। तो इसकी सबसे पहली Tributaries है यहाँ पर हंसा नदी, फिर इसके बाद आ गई तीर्थन, नेक्स्ट आ गई बाखली, ज्यूणी, सुकेती, पंडी, सन, बथेर और उहल रिवर। तो ये सारी की सारी Tributaries हैं आपके मंडी टाउन में। इसके बाद कहाँ जाती है ये? एंटर करती है संधोल के पास ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पर देखिए ये हमीरपुर और कांगड़ा के बॉर्डर में बह रही है यहाँ पर। फिर इसके बाद ये एंटर करती है आपके कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में अब देखेंगे कि इसकी Tributaries यानी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं।
कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये धौलाधार रेंज और इसके सदर्न स्लोप से मैक्सिमम जो इसकी सारी की सारी Tributaries हैं वो निकलती हैं। अब देखिए कांगड़ा में धौलाधार रेंज के पास से निकलती है इसकी सबसे पहली ट्रिब्यूटरी, ये है आवा रिवर। आवा रिवर को हमने करंट अफेयर्स में पढ़ा था, मैंने आपको बताया था कि वहाँ पर इलीगल माइनिंग हो रही थी, इसके लिए वो न्यूज़ में आई हुई थी। सेकंड आ गई आपकी बनेर, पालमपुर के पास से ये निकलती है, southern slope of Dhauladhar range से पालमपुर के पास से ये निकलती है। नेक्स्ट आ गई हमारी बाणगंगा। बाणगंगा जो है वो कांगड़ा वैली में बहती है यहाँ पर। और अगली आ गई हमारी चक्की रिवर। चक्की रिवर के पास एक बड़ा ही फेमस टाउन है कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट का, वो है हमारा नूरपुर टाउन। नेक्स्ट आ गई गज रिवर, गज खड्ड। गज खड्ड जो है वो ब्यास नदी में पोंग डैम के पास जाकर के मिलती है। अगली आ गई हमारी लूनी नदी। लूनी नदी जो है कांगड़ा वैली के सेंट्रल पार्ट में बहती है। और नेक्स्ट आ गई हमारी मनूनी रिवर। मनूनी रिवर भी आपकी कांगड़ा वैली में बहती है। और ये सारी की सारी Tributaries हैं ब्यास की कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। एक बार फिर से इनके नामों को देख लेते हैं, आवा, बनेर, बानगंगा, चक्की, गज, लूनी और मनूनी। तो ये सारी की सारी Tributaries थी ब्यास नदी की कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। I hope कि आपको ये सारी की सारी Tributaries और जितना भी हमने beas river के बारे में पढ़ा वो आप लोगों को समझ आया। अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। ब्यास नदी के बारे में ये सारी महत्वपूर्ण जानकारी थी जो हमने डिस्कस की आज की वीडियो में।